अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इस वीडियो में हम बात करेंगे KSE100 index के बारे में कि KSE100 index की परफॉर्मेंस किस तरह की रही है और साथ साथ Technical लेवल्स अब क्या कहते हैं, मार्केट कहाँ पे टर्न हो सकती है, तो उन सब चीज़ों को देखेंगे, फिफ्टी लिपि को देखेंगे। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे आपको हमारी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सकेंगी। तो चलिए सबसे पहले तो इंडेक्स के कुछ नंबर्स को रीड करते हैं एंड then उसके बाद आगे चलते हैं। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि जो मार्केट की क्लोजिंग आई है वो ऑलमोस्ट चालीस हज़ार के लेवल के ऊपर आई है। मार्केट ने चालीस हज़ार का जो एक साइकोलॉजिकल बैरियर है उसको ब्रेक किया था। मार्केट ने अपना लो जो आज का फॉर्म किया वो किया है thirty nine thousand six hundred forty five का लो मार्केट ने फॉर्म किया था, बट उस लो को मार्केट ने सस्टेन नहीं किया। वहां से हमें एक शॉर्ट टर्म रिकवरी देखने को मिली। तो मार्केट ने जो है वो एक शॉर्ट टर्म रिकवरी ली है, जैसे कि हम यहाँ से देख सकते हैं मार्केट ने अपना लो फॉर्म किया था तकरीबन इस लेवल पे और ये टाइम है तकरीबन एक बज के पचास मिनट पे। उसके बाद हमने मार्केट के अंदर जो एक पॉजिटिव ट्रेंड देखा कि मार्केट रिकवर हुई और मार्केट ने अपनी क्लोजिंग जो दी है वो तकरीबन दी है चालीस हज़ार पे। इसमें हमारा जो एक्सपेक्टेड एरिया था जो कि हाईलाइट किया गया था वो था चालीस हज़ार दो सौ पचास का, कि मार्केट को चालीस हज़ार दो सौ पचास से ऊपर पे सस्टेन करना पड़ेगा। अगर मार्केट चालीस हज़ार दो सौ पचास से ऊपर पे सस्टेन नहीं करती है तो मार्केट के अंदर प्रेशर देखने को नजर आएगा। तो वैसा ही हुआ कि मार्केट ने तकरीबन चालीस हज़ार तीन सौ का हाई फॉर्म किया, बट ये सस्टेनेबल लेवल नहीं था कि मार्केट ने बहुत ही शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम के लिए ये लेवल सस्टेन किया और उसके बाद मार्केट जो है वापस से नीचे की तरफ आई, सेलिंग प्रेशर देखने को नजर आया और मार्केट ने जो है वो डिप लिया तकरीबन thirty nine thousand six hundred forty five पे। वॉल्यूम देखे जाए तो वॉल्यूम जो है वो तकरीबन 195 मिलियन शेयर्स का काम हुआ है। अच्छा, यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट बात है पॉइंट आउट करने वाली वो ये है कि जो प्राइस एक्शन हुआ है और उसके साथ साथ जो वॉल्यूम है, तो वीक प्राइस एक्शन नजर आ रहा है कि जो रिकवरी आई है ये एक वीक रिकवरी नजर आ रही है। ऐसे बहुत ज्यादा कोई पॉजिटिव साइड जो है वो अभी करंटली देखने को नजर नहीं आ रही है मार्केट के लिए, क्योंकि अगर वॉल्यूम ज्यादा लगते और मार्केट के अंदर जो कैंडल है वो हैमर फॉर्मेशन हुआ है, काइंड ऑफ हैमर फॉर्मेशन हम कह सकते हैं, तो उसके अंदर ये है कि वॉल्यूम्स जो हैं वॉल्यूम्स कम लगे हैं, जो कि इंडिकेट कर रहे हैं कि जो प्राइस एक्शन है वो तो पॉजिटिव साइड के ऊपर है, बट जो वॉल्यूमेट्रिक ग्रोथ है वो इतनी ज़्यादा नहीं है। क्योंकि अगर हम लास्ट डे के वॉल्यूम देखें मार्केट के, तो लास्ट डे के जो वॉल्यूम थे वो तकरीबन तकरीबन हमारे पास आ रहे हैं दो सौ सत्रह मिलियन के। तो आज जो वॉल्यूम्स लगे हैं वो प्रीसीडिंग सेशन के वॉल्यूम से भी कम पे लगे हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे हमें देखने को नजर आ रही है।
अगर हम स्क्रिप्ट वाइज देखें तो आज जो टॉप शेयर रहा है जिसके अंदर ज़्यादा काम हुआ है वॉल्यूमेट्रिक साइड के ऊपर, तो वो है हेस्कोल। हेस्कोल में तकरीबन 43.8 मिलियन शेयर्स का काम हुआ, लेकिन हेस्कोल के अंदर जो नेगेटिविटी थी वो अपनी जगह पे बरकरार रही और हेस्कोल ने जो है वो 15 पैसा डाउन पे अपनी क्लोजिंग दी, जो कि प्राइस उसकी 15.48 तक आ गई। हमारा एक्सपेक्टेड एरिया है 15.50 का, 15.40 का, कि अगर हेस्कोल इसको ब्रेक करता है तो then we can see further down side, जो कि इसको तेरह रुपए से बारह रुपए से तेरह रुपए के बीच में ले जा सकता है। टीआरजी के अंदर बहुत ही ज़्यादा एक स्मार्ट स्विंग हुआ है कि टीआरजी ने अपने लो को भी टच किया और साथ साथ टीआरजी ने अपने हाई को भी टच किया और टीआरजी, टीआरजी ने अपनी क्लोजिंग दी है, अ, तकरीबन 1.89% हायर साइड के ऊपर from the preceding last day closing price, और, अ, वॉल्यूम जो जनरेट किया वो है 28.531 मिलियन शेयर्स का काम हुआ। साथ साथ यूनिटी फूड के अंदर पॉजिटिव साइड के ऊपर ट्रेडिंग रही और nineteen point one nine, अ, one one nine million shares का काम हुआ। केल के अंदर भी पॉजिटिव साइड रहा और 3.21% अप था केल और इसके साथ पंद्रह अशारिया six two nine, fifteen point six two nine million shares का काम हुआ। P I, P I B D L बहुत ही, अ, स्लाइटली पॉजिटिव टेरिटरी में, जो कि ना होने के बराबर ही रहे, बट वॉल्यूम जनरेट किए। पावर सेक्टर के, पावर सीमेंट के अंदर काफी अच्छा काम हुआ है। पावर सीमेंट की एक न्यूज आई जिसके अंदर बताया जा रहा है कि सब्सटैंशियल शेयर होल्डर जो कि आरिफ हबीब का नाम मेंशन है कि उन्होंने 41 मिलियन शेयर्स जो है वो पावर सीमेंट के बाय किए हैं। सो इसने मार्केट के अंदर पावर के लिए एक पॉजिटिव हाइप क्रिएट करी कि एक, अ, सब्सटैंशियल इन्वेस्टर जो है वो पावर सीमेंट के 41 मिलियन शेयर्स जो है वो बाय कर रहा है। So that means there is something, uh, cooking behind, uh, जो कि अभी तक सामने नहीं आया। ऑल्दो के, अ, हमारी तरफ से ये था कि बहुत टाइम पहले भी ये चीज़ बताई थी कि पावर सीमेंट जो है वो लॉन्गर टर्म पर्सपेक्टिव से काफ़ी अच्छी है। अ, कंपेयर करें अगर हम बाकी सीमेंट कंपनी से तो काफ़ी ज़्यादा कंपनी जो है वो चल चुकी हैं, लेकिन पावर ने बहुत ज़्यादा जो है वो रैली नहीं बनाई है रिलेटिव टू अदर कंपनीज। तो, अ, इसके हायर चांसेस हैं, बट येस के, अ, एक्सपेक्टेड जो बाइंग एरिया है वो तकरीबन 7 से 8 रुपए और 8.5 रुपए के बीच में है कि अगर ये स्टॉक नीचे की तरफ आता है due to market pressure, so उस टाइम पे इसके अंदर जो है वो बाइंग की जा सकती है। एमएलसीएफ के अंदर नेगेटिव रहा, FFL positive and PRL negative और पेल इसी तरह से जो है वो पॉजिटिव टेरिटरी में रहा। फिपी लिपि के ऊपर अगर हम नजर डालें तो फिपी लिपि में हम यहाँ पे देख सकते हैं कि आज जो है फिपी वो नेट बायर्स हैं और लिपि जो है वो नेट सेलर्स हैं। फिपी के अंदर जो मेजर बाइंग की गई है वो बेसिकली बैंक्स के अंदर की गई है और वो फॉरेन कॉर्पोरेट्स ने की है। दैट मीन्स के, अ, फिपी साइड के ऊपर जो फॉरेन कॉर्पोरेट्स हैं जो कि एक जाइंट प्लेयर्स, अ, समझा जाता है, उन्होंने बैंक साइड के ऊपर जो है वो 1.01 मिलियन, अ, डॉलर्स की वर्थ के शेयर्स जो हैं वो बाय किए हैं। सिमिलरली अगर हम लोकल फ्रंट पे देखें तो लोकल में जो बायर्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ बैंक्स एंड डीएफआईज हैं और साथ साथ इंश्योरेंस कंपनीज हैं। ये, अ, कुछ तीन, दो तीन दिन से जो है वो पॉजिटिव साइड के ऊपर ट्रेडिंग कर रहे हैं। दैट मींस कि जो बैंक्स, डीएफआईज और जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं, they are accumulating positions at current level, so they are most likely they are bullish for the future. लेकिन उसके साथ साथ अगर हम देखें तो म्यूचुअल फंड की तरफ से सेलिंग आ रही है। आज इंडिविजुअल ने भी सेल किया और कंपनीज भी सेल करी और ब्रोकर्स ने भी स्लाइटली पोजीशंस को ऑफलोड किया। तो ये इंडिकेट कर रहा है कि इनकी जो आउटलुक है वो नेगेटिव है या आप कह लें कि BEARISH है for a short period of time, so that's why they are selling. So अगर हम मेन चीजें यहाँ पे देखें तो जो जाइंट प्लेयर्स हैं they are actually accumulating position on a down side, जब जो है नीचे जाता है तो अभी करंटली जो रीबाउंड आया है तो most probably that rebound could be because of the banks and the and the insurance company जिन्होंने जो है वो एक्यूमुलेशन की है डाउन साइड लेवल के ऊपर। बाकी एज सच कोई बिगेस्ट ट्रिगर जो है वो नहीं है कि जिसके अंदर मार्केट के अंदर इतना ज़्यादा बाइंग जो है वो आए। चलिए अब चलते हैं Technical लेवल पे एंड then will see के Technical लेवल्स क्या कहते हैं और किस तरह की फॉर्मेशन जो है हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मार्केट के अंदर ये चीज़ चल रही है, so I would like to form here just to show you कि जो मार्केट के अंदर बातें चल रही हैं कि मार्केट के अंदर हेड एंड शोल्डर पैटर्न जो नजर आ रहा है। So head and shoulder pattern अगर हम यहाँ से फॉर्म करने की कोशिश करते हैं तो this is the one shoulder, this is the head, this is another shoulder और something like this. So this is the formation actually the head and shoulder. अब इस फॉर्मेशन की बेसिस पे अगर हम देखा जाए तो ये डेली टाइम फ्रेम के ऊपर चार्ट है। मार्केट ने ऑलमोस्ट यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है जो कि फर्दर इस चीज को आ, बता रहा है कि हेड एंड शोल्डर के अंदर जो शोल्डर्स हैं उन्होंने अब इस साइड के ऊपर रेजिस्टेंस दिखाया है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ऑलमोस्ट सिमिलर लेवल से मार्केट ने जो है वो डाउनफॉल लिया है और आज भी जो मार्केट की जो क्लोजिंग है वो प्रीसीडिंग सेशन के आ, की क्लोजिंग से लोअर साइड के ऊपर है। ऑल दो मार्केट ने जो है वो डाउन साइड पे लोअर विक बनाई है। इस लोअर विक को हम कह सकते हैं कि ये hammer formation type of candle यहाँ पे जो है वो फॉर्म हुई है। लेकिन उसके साथ साथ अगर हम देखें तो वॉल्यूम साइड के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा जो है एक्साइटमेंट नहीं दिखी है। वॉल्यूम जो है वो ग्रेजुअली रिड्यूस होते हुए आए हैं। अगर हम यहाँ पे देखें तो आप क्लियरली देख सकते हैं वॉल्यूम्स का ट्रेंड के वॉल्यूम जो है वो ग्रेजुअली डिक्लाइन हो रहे हैं। जबकि हैमर फॉर्मेशन हो रही है तो ज़्यादा बाइंग होनी चाहिए थी और वॉल्यूम्स भी ज़्यादा लगने चाहिए थे, बट वॉल्यूम बहुत ज़्यादा नहीं लगे हैं, जो कि एक कॉज ऑफ कंसर्न है एट द मोमेंट। सो अगर मार्केट कल इस लो को ब्रेक करती है जो कि मार्केट ने यहाँ पे फॉर्म किया 39,645 का, तो जो लॉन्ग पोजीशन होल्डर्स हैं they can keep their stop loss below this area. So ये याद रहे कि आप अगर इस एरिया के नीचे पे अपना स्टॉप लॉस रख देंगे मार्केट का तो वो आपके लिए बेनिफिशियल हो जाएगा। उसकी रीज़न ये कि अगर इसको ब्रेक किया तो मार्केट जो है वो फिर इस डायरेक्शन के अंदर जो है वो मूव करती हुई आपको नजर आएगी, जो कि ये वाला एरिया।
और इन केस मार्केट जो है वो इस एरिया को ब्रेक करती है, जो कि ये नेक लाइन आपको यहाँ पे नजर आ रही है, जिसका जो सपोर्ट लाइन है वो तकरीबन तकरीबन बन जाती है 38,400 के आसपास। तो अगर मार्केट इस लाइन को ब्रेक करती है तो जो डाउनफॉल होगा मार्केट के अंदर, expected downfall from the distance between the head and the neck line, so more or less it's रफली around, based on this chart pattern, it's around 34,500। ये जो लेवल कैलकुलेट हुआ है, this is based on the head and shoulder formation, और इस हेड एंड शोल्डर फॉर्मेशन की बेसिस के ऊपर ये एक्सपेक्टेड टारगेट जो है वो बन सकता है मार्केट का, कि मार्केट अगर इस हेड एंड शोल्डर को ब्रेक करती है तो फिर मार्केट का जो एक आप कह लें कि लॉन्गर टर्म या मीडियम टर्म टारगेट होगा डाउन साइड का, वो तकरीबन 34,500 का बनता है, जहाँ पे मार्केट मोस्ट लाइकली टच कर सकती है। अगेन इस ड्यूरेशन के बीच में कोई पॉजिटिव न्यूज आ जाती है, जैसे कि एफ ए टी एफ है, एफ ए टी एफ में Pakistan ग्रे लिस्ट के अंदर आ जाता है, तो that analysis can be invalid उस टाइम पे, और फिर इस उसको दोबारा से रीवैल्यूएट करना पड़ेगा। But this is most probable chances के मार्केट जो है अपने हेड एंड शोल्डर फॉर्मेशन को जो है वो कंप्लीट फॉर्म करे। सो सो फार दूसरी चीज ये, अगर आरएसआई का ट्रेंड देखें तो आरएसआई भी डाउन ट्रेंड के ऊपर है। आरएसआई के अंदर भी बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट दिखने को नहीं मिल रही है, जो कि इस चीज को इंडिकेट कर रहा है कि जो ऑनगोइंग डाउन ट्रेंड है ये स्ट्रेंथन है, ये अभी वीक नहीं हुआ है। तो एक ये चीज। दूसरी चीज ये कि अगर मूविंग एवरेज देखें, शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज, तो शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज बनती है चालीस हजार दो सौ तिरालीस point, that means forty thousand two hundred forty three points. और अगर मार्केट 40,243 पॉइंट से ऊपर पे रहती है, जैसे कि 40,250 का लेवल बताया गया था, अगर मार्केट उससे ऊपर पे रहती है तो मार्केट एक सस्टेनेबल रह सकती है और अपनी मूविंग एवरेजेस को, अपनी मूविंग एवरेज को एक सपोर्ट बना सकती है। But for now this moving average become the resistance area. जब भी मार्केट उस टाइम पे इस लेवल पे जाएगी तो वहां पे सेलिंग प्रेशर देखने को नजर आएगा, तो ये चीज ध्यान में रखिएगा। उसके साथ साथ अगर हम लॉन्गर टर्म मूविंग एवरेज देखें तो दैट्स अराउंड 40,900। अगर इन केस के मार्केट जो है इसको पास कर लेती है, ब्रेक कर लेती है 40,250 के लेवल को और मार्केट इससे ऊपर पे ट्रेड करना स्टार्ट करती है, so the next resistance would be around 40,900 to forty forty one thousand. वो एरिया इस, इसका एक रेजिस्टेंस बन जाएगा जो कि आपने यहाँ पे इसके शोल्डर के आसपास देखा। ठीक है, तो ये वाला जो पॉइंट है ये इसका उस टाइम पे रेजिस्टेंस बनेगा जब ये अपनी शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज को क्रॉस ओवर करके अप साइड पे ट्रेड करेगी। और आप अपना स्टॉप लॉस जो है वो रख सकते हैं 39,600 से नीचे पे अगर रहती है मार्केट इंटरडे टाइम के अंदर, तो आप यहाँ पे जो है अपना अपनी पोजीशंस को ऑफलोड करके कैश पे आ सकते हैं and then wait for the better time to make your long positions. So I hope you got the point okay what I'm trying to say here. So okay, uh, now we will move on to the intraday chart. के इंटरडे के अंदर अगर हम 30 मिनट चार्ट को देखें तो 30 मिनट चार्ट हमें क्या बताता है और क्या सारी चीजें। 30 मिनट चार्ट के ऊपर अगर देखा जाए तो यहाँ पे क्रॉस ओवर दिया था मार्केट ने, और क्रॉस ओवर देने के बाद 40,700 के लेवल पे मार्केट जो है वो कंसिस्टेंटली नीचे आ रही थी। उसके बाद यहाँ पे मार्केट ने एक पुल बैक दिया। ये पुल बैक जो था इस वजह से आया है मार्केट के अंदर आज, क्योंकि मार्केट कल जो डिक्लाइन दिया मार्केट ने, वो डिक्लाइन की वजह से जो आर एस आई था शॉर्ट टाइम फ्रेम पे वो आ गया था ऑलमोस्ट ओवर सोल्ड जोन में। और यहाँ पे आज सुबह में भी जब मार्केट ने डिक्लाइन लिया तो उसका भी प्रेशर उसको ओवर सोल्ड जोन के पास ले आया। तो मार्केट ने यहाँ पे आके जो है रीबाउंड दिखाया और अपवर्ड रैली जो है हमने देखी, बट वो अपवर्ड रैली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी, वॉल्यूमेट्रिक ग्रोथ बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ एंड पे जाके वॉल्यूम्स जो है लगे हैं। उससे पहले वॉल्यूम्स अगर हम देखें तो वॉल्यूम्स 30 मिनट्स चार्ट के ऊपर बिल्कुल भी नहीं थे। ये अगर हम यहाँ पे देख सकते हैं वॉल्यूम्स को, ठीक है, तो वॉल्यूम्स यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं थे। वॉल्यूम्स जो है वो लास्ट में जाके जो है वॉल्यूम्स लगे हैं। तो ये एक साइन है कि लास्ट में सिर्फ थोड़े से वॉल्यूम लगे हैं, उसके अलावा वॉल्यूम्स बहुत ज़्यादा अग्रेसिवली नहीं मार्केट के अंदर आ रहे थे। तो ये एक कंसर्न वाली बात है। तो अगर मार्केट लेट्स से कि कल मार्केट पॉजिटिव ओपनिंग देती है जस्ट बिकॉज ऑफ दैट कि मार्केट ने एंड पे रीबाउंड किया, मार्केट जो है वो फाइव हंड्रेड पॉइंट माइनस से जो है टू हंड्रेड पॉइंट माइनस के ऊपर आ गई, तो uh, उस पॉइंट पे आके तो मार्केट की इमीडिएट रेजिस्टेंस जो बनेगी वो तकरीबन 40,100 से 40,150 का पॉइंट बनेगा, जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है। जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं इसकी ट्वेंटी थर्टी मिनट्स कैंडल की जो एवरेज है वो है तकरीबन 40,112 का लेवल। तो यहाँ पे एक शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस जो है वो देखी जा सकती है जो कि इंटरडे बेसिस के ऊपर होगी। अगर मार्केट इसको क्लोज करके ऊपर पे ट्रेड करती है तो it's good, you can keep your long position. But अगर मार्केट यहाँ पे वीकनेस शो करती है तो you can immediately sell your position and keep your cash in your hand. So ये स्ट्रैटेजी याद रखिएगा क्योंकि बहुत ही बेटर uh, अप्रोच होगी आपके कैपिटल uh, को सेव करने के लिए from the adverse move. So I hope so कि यू लाइक दिस वीडियो। अगर आपको पसंद आई तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और uh, साथ साथ जो है शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें इस चैनल को। Thank you so much for watching this entire video.